नवाश्कार बच्चो तो बच्चो कैसे आप पिछले भाग में हमारे दो प्रश्णित आए गए थे डिसकस होने से चलिए हम उनके उत्तर भी डिसकस करते हैं पहला प्रश्णिता पान वाले का रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए रेखा चित्र मतलब उस व्यक्ति का चित्र है ठीक है और उसकी क्या क्या विशुष्षता हैं तो पानवाला कैसा था पानवाले एक काले रंग का मोटाव्यक्ति था लेकिन द्ध़ मुश्मिजज स्था वो हर समय पान खाता रहता था, इससे उसके दान काले लाल हो गए थे और बहुती खुश्मिचास था अब हर बात को वो व्यंग में और हसी में ही बोलता था और वो एक कस्बे की हर बात की जानकारी उसको रहती थी जिसको वो लोगों को बताने में बड़ा ही आनंद कानुभव करता था और जहां तक हम कह सकते हैं कि वो एक सम्वेदन शीर व्यक्ति भी था योकि कहानी के पूर में समझ में नहीं आता है लेकिन कैप्टन की मृत्यूग का समाचार देते हुए उसकी आखें नम हो जाती है और वो अपने आजू पहुंचने लगता है तो वो एक सम्वेदन शीर व्यक्ति भी था अगला प्रशन है वह लवना क्या जाएगा फॉज में पागल है पागल कैप्टन के प्रती पानवाले की स्टिपणी पर आप अपनी प्रतिक्रिया लेखिए जब हालदार सहब पूस्ते हैं कि इस मूर्ती पर चश्मा कौन लगा देता है तो पानवाला कहता है कैप्टन लगा देता है सहब तो हालदार सहब कहते हैं कि क्या वो नेता जी के साथ था या उनकी फौज का सिपाई था तो वो चश्मे वाले की मजाग बनाते हुए पानवाला कहता है कि अरे सहाब वो तो लंगड़ा है पागल है वो फॉज में क्या जाएगा तो उसकी इस बात को हालदार सहाब सुनते हैं लेकिन उन्हें अच्छा नहीं लगता है तो ये जो पानवाले ने उसके प्रती जो टिपड़ी की है वो कहीं न कहीं हमें भी सही नहीं लगती है क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा से शारीरिक रूप से अपंग होना नहीं चाहता अगर वो शारीरी रूप से या मालसिक रूप से उसके अंदर कोई कमी है तो ये इश्वर की इच्छा से होता है या किसी दुनगटनावश होता है ठीके तो हमें किसी भी की भी शारीरिक अपंगता का मजाग नहीं बनाना चाहिए और वहां कैपटन जैसा व्यक्ति जो कि बहुत ही साधारण था फिर भी उसकी वो देश्प्रेम से उत्प्रोथ था देश्प्रेम की भावना उसके अंदर कूट-कूट कर भरी होई थी तो ऐसे व्यक्तियों का तो बिल्कुल भी नहीं और हमारी समझ से तो किसी भी व्यक्ती के शारीरिक या मांसिक अपंगता का मजाग नहीं बनाना चाहिए तो बच्चों ये तो हमने प्रशन उत्तर डिसकस कर लिए आपको समझ में आ गए हैं वीडियो देखिए और बारवार सुनिए और उत्तर लिखिए ठीक है अब इसके अलावा रचनात्मक अव्यक्ति के ये प्रशन हैं जिनको आप नोट कर लीजिए और इनके उत्तर आपको लिखने हैं ये रजनात्मक अव्यक्ति के प्रशन है ये आपको अपनी कल्पना के आधार पर अपनी समझ के आधार पर लिखना है रजनात्मक उत्तर आप लिखेंगे तो इससे आपकी लेखन कौशल का विकास होगा, लिखने की कुछलता आपके अंदर आईगी, ठीक है, इसमें पहला है कि हालदार साहब ने जब तक चश्मे वाले को नहीं देखा था, तब तक उनके दिमाग में क्या उसका चित्र रहा होगा, तो यह आप अपनी कल्पना की उड़ान से लिखिए, कल्पना क्या वो सोच सकते हैं, पानवाले ने जैसे बताया था, कैप्टन लगा दीता है चश्मा, तो उसको सोच करके, उसको सुन करके, उनके मन में क्या उसका चित्र रहा होगा, अपनी कटना क्या थार पर आपको इसका उत्तर लिखना है, और दूसरा है कि आज कल हर कजबे में, हर शहर में, महानगरों में, अपने चौराहों पर प्रसिद्व्यक्तियों की मूर्ति लगाने का प्रचलन सा हो गया है, और ऐसा आपने भी देखा होगा, तो आप जिस शेत्र में रहते हैं, आप जिस शहर में रहते हैं, तो वहाँ अपने चौराहे पर, अपने शहर के और क्यों और उस जब वो मूर्ति आप लगवाएंगे तो उसके प्रति आपके क्या क्या करता भी हो सकती है यह आप सोच कर अपनी समझ से लेखेंगे ठीक है क्योंकि हर व्यक्ति की हर बच्चे की अपनी अलग अलग चॉइस हो सकती है कोई खेल में प्रसिद्य वक्ति की मूर्ति लगवाना चाहेगा कोई राजनीती में प्रसिद्य वक्ति की मूर्ति लगवाना चाहेगा हर बच्चा अपनी पसंद के वक्ति की मूर्तियां इस्थापित करवाना चाहेगा तो यह आप अपनी पसंद के अनुसार इसका उत्तर लेकिन लिखेंगे जरूर क्योंकि जब कक्षाय आरंभ होंगी तो मैं जाचूंगी ठीक है तो पढ़ते रहें लिखते रहें घर में रहें स्वस्त रहें धन्यवाद